दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम जो है YONO SBI app का यूज करके और YONO SBI app के द्वारा SBI के किसी भी म्यूचुअल फंड या SIP में जो है घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन के द्वारा जो है किस तरह से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो अगर दोस्तों आप भी जो है म्यूचुअल फंड लेना चाहते हैं या SIP करना चाहते हैं SBI की, तो आप जो है योनो ऐप यूज कर रहे हो, योनो ऐप को यूज करके और जैसे मैं बताऊं उस स्टेप को फॉलो करते हुए आप भी जो है घर बैठे ही अपनी जो है SIP या म्यूचुअल फंड को स्टार्ट करें। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें, वीडियो में बताए हुए प्रोसीजर को फॉलो जरूर करें। तो इस SBI YONO app के द्वारा म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको सबसे पहले आपकी जो YONO SBI की ऐप है, आपको सबसे पहले ऐप को ओपन कर लेना है। तो मैं जो मेरी SBI YONO की ऐप है, मैं ऐप को ओपन कर लेता हूं और इसमें जो भी आपने जो है सबसे पहले आपको इसमें लॉगिन हो जाना है। तो सबसे पहले लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। एमपिन सेट कर रखा है तो एमपिन, या फिर आपने अगर कोई यूजर आईडी पासवर्ड सेट कर रखा है तो यूजर आईडी या पासवर्ड डाल के आप सबसे पहले जो है SBI YONO app में इंटर हो जाना है। तो मैंने एमपिन सेट कर रखा है तो मैं एमपिन डाल देता हूँ। जैसे ही मैं एमपिन डालूंगा जो है होम पेज इस तरह से ऐप का इस तरह से आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। अभी हमारे को जो इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन है, जहाँ पर मैंने राउंड सर्किल किया है, इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूँगा, क्लिक करते ही जो है एक नेक्स्ट पेज मेरे सामने खुल के इस तरह से शो हो जाएगा। तो आप देख सकते हो माई इन्वेस्टमेंट का पेज जो है खुल के शो हो गया। तो इसके द्वारा हम जो है म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सेकंड है इसमें इंश्योरेंस का, तो इसके द्वारा आप जो है इंश्योरेंस में अगर आप किसी इंश्योरेंस लेना चाहते हो तो इसमें जाके इंश्योरेंस भी ले सकते हो। थर्ड है माई कार्ड्स का, यानी माई क्रेडिट कार्ड का। क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड आप अप्लाई करना चाहते हो तो इसके द्वारा क्रेडिट कार्ड भी आप अप्लाई कर सकते हो। अभी जो हमारा मेन है वो है इन्वेस्टमेंट, तो माई इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे मैं माई इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा, क्लिक करते ही मेरे को जो है इन्वेस्ट इन MF यानी इन्वेस्टमेंट इन म्यूचुअल फंड के ऑप्शन का ये ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पर फिर ये 3-4 ऑप्शन मेरे सामने शो हो जाएंगे। तो इसमें पहला ऑप्शन है intro video on mutual fund and investment, यानी अगर आप वीडियो देखना चाहते हो तो इसमें आपको क्लिक करते ही जो है किस तरह से इन्वेस्टमेंट करना है म्यूचुअल फंड में वो वीडियो मिल जाएगा। सेकंड है व्यू अवेलेबल फंड, तो इसमें जाके आप जो है अवेलेबल फंड जो SBI के हैं वो देख सकते हो। थर्ड है हेल्प इन इन्वेस्टमेंट, आपको किसी भी प्रकार की कोई सहायता की जरूरत है, कुछ समझ में नहीं आ रहा तो इस ऑप्शन पर क्लिक करके और आपको जो है आप जो भी है वो कस्टमर केयर के साथ आप जो है कनेक्ट हो जाओगे और पूछ सकते हो। अभी हमारे को इन्वेस्टमेंट करने के लिए व्यू अवेलेबल फंड्स के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं व्यू अवेलेबल फंड के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही मेरे सामने जो भी इसमें जो भी म्यूचुअल फंड है वो मेरे सामने पूरे के पूरे शो हो जाएंगे। तो इसमें ऑल फंड, इसके बाद में पॉपुलर फंड, NFO, इसके बाद में इक्विटी, हाइब्रिड, डेब्ट, जितने भी प्रकार के जो म्यूचुअल फंड होते हैं वो पूरे आप जो है यहाँ पर देख सकते हो। देख के जो है यहाँ से आप इजीली जो भी आप लेना चाहते हो, जो भी आपको अच्छा लगे उसका आप कंपेयर भी कर सकते हो। तो मैंने ऑल फंड्स के ऊपर क्लिक कर दिया। ऑल फंड्स के ऊपर देख सकते हो यहाँ पर मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितना है, रिटर्न कितना दिया है, आप वो है इसको जो है ऊपर की तरफ स्क्रॉल करके और पूरा का पूरा जो है पूरे के पूरे देख के आप जो है एक दूसरे से कंपेयर करके जो आपको अच्छा लगे आप किसी ब्रोकर से राय ले सकते हो, या फिर आपका अगर कोई पर्सनल असिस्टेंट है तो उसको भी पूछ के आपको जो अच्छा लगे कि किस में मेरे को इन्वेस्टमेंट करना चाहिए फ्यूचर के लिए, उसके ऊपर आप जो है इसमें बड़ी आसानी से जो इन्वेस्टमेंट now का ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक करके और इन्वेस्ट कर सकते हो। तो ये बहुत इसमें जितने भी SBI के म्यूचुअल फंड है वो पूरे के पूरे इसमें जो है शो कर देंगे। तो आप एक एक करके जो बड़ी इजीली इनको देख के और जो है कंपेयर करके जो भी आपको अच्छा लगे, इसमें रिटर्न भी दिया हुआ है तो भाई किस म्यूचुअल फंड ने टाइम पीरियड के दौरान कितना जो है रिटर्न दिया है वो भी आप देख सकते हो। और मिनिमम इन्वेस्टमेंट यानी मिनिमम आप जो है इसमें कितना इन्वेस्टमेंट कर सकते हो वो भी इसमें क्लियर दिया हुआ है। तो मैंने जहाँ पर एरो मार्क किया है इन्वेस्ट now का, मैं इसमें इन्वेस्ट करना चाहता हूँ तो मैंने इसके ऊपर क्लिक कर दिया। क्लिक करते ही आप देख सकते हो इस तरह का पेज खोल के इसका शो हो जाएगा। तो अभी सबसे पहले आप देख सकते हो कि इसमें जो NAV वगैरह या इसने जो कितना रिटर्न दिया है सब दिखा देगा। तो अभी आपको सबसे पहले जो सबसे पहले है रेगुलर ग्रो या रेगुलर डिविडेंड, इनमें से आपको सेलेक्ट करना है। तो मैं आपको रेगुलर ग्रो की ही जो बताऊंगा कि आप रेगुलर ग्रो को ही सेलेक्ट करें। रेगुलर डिविडेंड में क्या होता है कि जो भी आपका प्रॉफिट होगा वो आपको मिलता रहेगा और ग्रो में उसी में ऐड होता रहेगा। चार्ट को आप ऊपर करके इसका पैरामीटर भी देख सकते हो। फंड मैनेजर कौन है, फंड मैनेजर की भी आप जो है पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो कि फंड मैनेजर कौन है और जो पैरामीटर में है कि रिस्क कितना है, क्या है क्या नहीं है, वो भी आप जान सकते हो। करंट NAV क्या है, 1 ईयर, 3 ईयर और 5 ईयर में इसने कितना रिटर्न दिया है देख सकते हो। इसमें इन्वेस्ट now के ऑप्शन पर क्लिक कर देना। जैसे ही आप क्लिक करोगे, क्लिक करते ही आपका जो भी अकाउंट है वो इसके साथ जो है यहाँ पर शो कर देगा। अभी आपको एग्री के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो एग्री वाले ऑप्शन के ऊपर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा, क्लिक करते ही जो है मेरी पर्सनल डिटेल वगैरह जो भी इसमें सेव है वो बाय डिफ़ॉल्ट इसमें जो है शो कर देगी। तो आप देख सकते हो सबसे पहले मेरा नाम, इसके बाद में जेंडर और date of birth, father name, email, mobile number, ये मेरी ऑटोमेटिक बाय डिफ़ॉल्ट शो कर देगी। अभी मेरे को पेज को नेक्स्ट कर लेना है। जैसे मैं नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा फिर मेरी पर्सनल डिटेल यानी ये पर्सनल डिटेल भी जो भी मेरे अकाउंट में सेव है वो सब की सब शो कर देगी। इसमें address, locality, pin code, city और स्टेट, ये जो है मेरी जो है बाय डिफ़ॉल्ट जो है SBI account के साथ जो लिंक थी वो बाय डिफ़ॉल्ट इसमें शो कर देगी। तो ये आपको फिर भी एक बार चेक कर लेना है। ध्यान रखने वाली बात है, अगर आपकी सिटी, आपकी पर्टिकुलर सिटी इसमें शो नहीं करे तो जो भी आपके स्टेट की कैपिटल है उस कैपिटल को आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो मैंने मेरे स्टेट की जो है कैपिटल को सेलेक्ट कर लिया है और सेलेक्ट करने के बाद में फिर जो है मेरे को नेक्स्ट ऑप्शन के ऊपर जो नेक्स्ट वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो फिर मैं नेक्स्ट ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा तो अदर इन्फॉर्मेशन मेरे सामने खुल के शो हो जाएगी। इसको भी आपको जो है फिलअप कर देना है। सबसे पहला है ऑक्यूपेशन।
तो ऑक्यूपेशन में आप क्या काम काज करते हो, तो अगर हाउस वाइफ हो या public sector, retirement, service, student, other जो भी हो, गवर्नमेंट सेक्टर जो भी हो, आपको सेलेक्ट कर लेना। मैंने अदर जो है अदर सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन है टैक्स स्टेटस। टैक्स स्टेटस में आप टैक्स स्टेटस इंडिविजुअल हो या NRI हो या फिर NRI minor हो, यानी जिस भी टैक्स स्टेटस की कैटेगरी में आप आते हो वो टैक्स स्टेटस आपको शो कर लेना है। थर्ड ऑप्शन है पॉलिटिकल एक्सपोर्ट पर्सन, यानी आप किसी पॉलिटिकल पर्सन तो नहीं है, आप यानी पॉलिटिकल आप राजनीति में तो नहीं है, तो मैं राजनीति से बिलोंग नहीं करता हूं, तो मैंने नॉन कर दिया है। और ग्रॉस जो है एनुअल इनकम करके और नेक्स्ट के ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। जैसे मैं नेक्स्ट ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा फिर इसमें जो है कुछ ना कुछ आ जाएगा, जैसे कंट्री ऑफ बर्थ इंडिया और प्लेस ऑफ बर्थ आपका जहां जन्म हुआ वो, और नेशनलिटी इंडिया। अब नेक्स्ट ऑप्शन है you are a tax residence in any country other than India, यानी आप इंडिया के अलावा भी कहीं टैक्स पेड करते हो, अगर आप करते हो तो यस, मैं नहीं करता हूं तो मैंने जो है नो कर दिया है। तो आपको भी जो भी अगर नहीं करते हो तो आपको भी नो ही इसमें जो है कर देना है। इसके बाद में सबसे महत्वपूर्ण ऑप्शन है नॉमिनी का। दोस्तों आप नॉमिनी इसमें जो है ज़रूर ऐड करें, क्योंकि आपके साथ में खुदा न खास्ता कुछ भी हो जाने पर जो है इस म्यूचुअल फंड का जो भी पैसा है वो आपकी नॉमिनी को ही मिलेगा। तो नंबर ऑफ नॉमिनी एक, नॉमिनी नेम, जो भी नॉमिनी आप नेम जाना चाहते हो उसकी डेट ऑफ बर्थ, रिलेशन, आपकी रिलेशन नॉमिनी क्या है और उसको आप जो है कितना शेयर करना चाहते हो, 100% करना चाहते हो, 50 करना चाहते हो, 80 करना चाहते हो, 70, तो ये आपको नॉमिनी इसमें जो है आपको जो भी मदर, फादर या ब्रदर, सिस्टर, वाइफ, बच्चे जो भी हो, आप नॉमिनी इसमें जो है ज़रूर ऐड करें। नॉमिनी ऐड करने के बाद में नीचे एक ऑप्शन है एड्रेस सेम एज इन्वेस्टर, तो यानी नॉमिनी का और आपका एड्रेस एक ही है क्या, तो मेरा एक ही है, फिर भी आप जो है चेक बॉक्स के ऊपर चेक कर दे और एक बार जो है एड्रेस को कंफर्म के लिए फिर चेक कर ले, तो वही एड्रेस जो पीछे शो हुआ था वही एड्रेस इसमें सेम जो है शो हो जाएगा। अभी जो है हमारे को नेक्स्ट के ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। तो मैंने नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया। क्लिक करते ही जो है अकाउंट नंबर जो मेरा है वो ऑटोमेटिक मेरे को शो कर देगा और I have read the agree terms and condition वाले चेक बॉक्स के ऊपर मेरे को क्लिक कर देना है। तो मैंने इसको कर दिया और मैंने इसको सबमिट कर दिया। जैसे मैं इसको सबमिट करूंगा फिर जो है मेरे सामने जो है मेरी भाई जो SIP है, देखो कॉन्ग्रेचुलेसन और folio number has been created, जो मेरी SIP का पोलियो नंबर ऑटोमेटिक जो है जनरेट होके इसमें शो कर देगा और आपने जो कौन सा फंड सेलेक्ट किया है वो फंड भी आपको शो कर देगा। अभी आगे के प्रोसीजर के लिए आपको इसमें जो कंटिन्यू का ऑप्शन दे रखा है, कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे मैं कंटिन्यू के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा फिर मेरे को जो है type of investment folio number मेरे को शो कर देगा। अभी आपको ये पूछ रहा है कि आप इसमें लमसम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो या फिर SIP investment करना चाहते हो। लमसम का दोस्तों मतलब है कि एक FD की तरह इसमें एक साथ जो है पैसा इन्वेस्टमेंट किया जाता है। SIP का मतलब है दोस्तों कि हर महीने आप 1000, 2000, 500 5000 रुपये जो है हर महीने आपके अकाउंट से डेबिट हो जाएंगे। तो जो भी आपको अच्छा लगे, अगर आपके पास ज़्यादा रुपये हो एक साथ तो आप जो है लमसम करें, लमसम भी बहुत अच्छी चीज़ है। या फिर आपके पास अगर महीने के 1000 2000 रुपये इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, हर महीने मंथली करना चाहते हो, तो जो है SIP वाला ऑप्शन है, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर आप क्लिक कर दे। तो मैं इसमें जो है SIP करूँगा, तो मैं हर महीने कटवाना चाहता हूँ, तो मैंने SIP के ऊपर क्लिक कर दिया। जैसे मैंने SIP के ऊपर क्लिक किया तो मैंने जो भी प्लान लिया है उसका नाम आ गया, फोलियो नंबर, उसकी NAV at present क्या है, मिनिमम अमाउंट क्या है, यानी मिनिमम अमाउंट जो मिनिमम है इसमें कितने से कितना रुपया कर सकता हूँ। इसके बाद में दोस्तों आ गई फ्रिक्वेंसी। फ्रिक्वेंसी का मतलब है कि आप इसमें जो है पैसे हर महीना जमा करवाना चाहते हो या क्वार्टरली, तो जैसा आपको अच्छा लगे। तो मैंने इसमें मंथली कर लिया है। अभी स्टार्ट डेट और एंड डेट, यानी आप कब इसको स्टार्ट करना चाहते हो और एंड डेट। तो दोस्तों मैं आपको यही कहूँगा कि आप जो अगर SIP लेते हो तो कम से कम 10 साल की अबव ही SIP लो, तभी आपको इसमें फ़ायदा होगा। तो इसमें आपको सेलेक्ट डेट कर लेनी है, 5, 10, 15, 20, 25, 30, इसमें से आप किस तारीख को जो है अपना पैसा अकाउंट से डेबिट करवाना चाहते हो। तो जो भी आपको डेट अच्छा लगे या आपको लगे कि इतनी तारीख को मेरे पास पैसे आ जाते हैं उसके बाद में SIP जो है करना अच्छा रहेगा, तो मैंने 10 तारीख सेलेक्ट कर लिया है, तो 10 अगस्त 2022 से मेरी जो है SIP चालू हो जाएगी। इसके बाद में ये तो हो गई स्टार्ट डेट, यानी इतनी तारीख को जो है मेरी SIP जो है ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगी, यानी मेरे अकाउंट से जो है पैसे हर महीना जो है 10 तारीख के हिसाब से, यानी 10 तारीख को मेरे अकाउंट से पैसे ऑटोमेटिक डेबिट हो जाएंगे। इसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन आ गया एंड डेट का, यानी एंड डेट भी हमारे को फिलअप करनी है कि आप जो है एंड डेट इसमें क्या लेना चाहते हो। तो आप जो है एंड डेट जो है इसमें एंड डेट की कोई लिमिट नहीं है, कितना भी आप जो है 2099 तक जो है इसमें 2099 तक जो है ईयर तक इसमें दिया हुआ है। तो आप जो भी आपको अच्छा लगे 10 साल, 20 साल, 25 साल, मैं यही कहूँगा कि कम से कम जो है 10 साल के अबव SIP ले, तभी इसमें जो है आपको अच्छा रिटर्न मिलेगा। जो लॉन्ग टर्म होती है वही अच्छा रिटर्न निकाल के देती है। तो ये मैंने जो है डेट सेलेक्ट कर लिया। अभी ऑटोमेटिक इसमें शो हो गया कि नंबर ऑफ इंस्टॉलमेंट मेरे जो है 925 इंस्टॉलमेंट इसमें जो है डिपॉजिट हो जाएंगे, यानी इस टाइम पीरियड के दौरान जो है मेरे 925 इसमें इन्वेस्टमेंट हो जाएंगे। इसके बाद में सबसे महत्वपूर्ण है अमाउंट टू इन्वेस्टमेंट, यानी आप जो है कितने रुपए की SIP जो है करना चाहते हो। मिनिमम इसने बता दिया कि मिनिमम जो है 1000 रुपये की SIP लेनी है, परंतु उसके ऊपर आप जो है जितने की भी SIP लेना चाहते हो, 1500, 2500, 2000, जैसा आपको सूटेबल लगे, जैसे आपके पास पैसों की व्यवस्था हो, तो आप उतने रुपए इसमें फिलअप कर दे। तो मैंने 1500 रुपये फिलअप कर दिए हैं। और फिर ये देख सकते हो आप जो है रिव्यू SIP, एक बार आप जो है फिर इसको जो है पूरा का पूरा चेक कर ले कि जो मैंने SIP से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन फिलअप की है वो सही है या गलत है। अगर आपको लगे कि कुछ ना कुछ कहीं गड़बड़ है, मैंने मिस्टेक कर दी है, तो आप बैक कर दे, नहीं जो कंफर्म का बटन दिया हुआ है, कंफर्म का ऑप्शन दिया हुआ है, आप जो है कंफर्म कर दे। एक बार चेक ज़रूर करें क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मिस्टेक न हो जाए।
तो मैंने जो है पूरा का पूरा ये एक बारी रीड कर लिया है, आपको भी रीड कर लेना है। और नीचे जो टर्म्स एंड कंडीशन का चेक बॉक्स दिया हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक करके और जो कंफर्म का ऑप्शन दिया हुआ है ये कंफर्म वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं कंफर्म वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूँगा, क्लिक करते ही जो है मेरी SIP जो है जनरेट हो जाएगी। जनरेट होने से पहले जो मेरा इसमें रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसके ऊपर एक OTP आएगी। तो ये जो है मेरी OTP आ गई है। ये OTP आपको 6 डिजिट की OTP आएगी। ये OTP आपको जो है एंटर कर देना है और OTP को एंटर करने के बाद में आपको जो सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है सबमिट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं सबमिट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही जो है मेरी SIP जो है ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से जो है हम SBI YONO app के द्वारा बड़ी ही ईजीली जो है अपने मोबाइल फ़ोन के द्वारा और घर बैठे ही जो है SIP खोल सकते हैं। तो आप देख सकते हो मेरा ट्रांजैक्शन रेफरेंस नंबर और मैंने कितनी तारीख को SIP, timing वगैरह सब कुछ आ गया है। तो इस तरह से दोस्तों आप बड़ी ही ईजीली जो है SIP कर सकते हो। मैं दोस्तों आपको यही कहूँगा कि आप छोटी SIP लो, परंतु लॉन्ग पीरियड के लिए SIP ज़रूर लें। इसमें आपको बहुत ही अच्छा रिटर्न मिलेगा और कम से कम फ्यूचर के लिए 1 या 2 SIP आप ज़रूर करें। आपको SIP किसी की भी कंपनी की अच्छी लगती हो उसमें आप इन्वेस्ट करें, परंतु इन्वेस्ट ज़रूर करें। SIP के रिगार्डिंग आप किसी भी प्रकार की क्यूरी हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you.
दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।